अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार, हम सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली रेसिपी जिसका नाम है dal-khichdi। तो ये dal-khichdi खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चे हों या बड़े सभी इस dal-khichdi को बहुत शौक़ से खाते हैं। आज इस dal-khichdi की रेसिपी को मैंने अपने तरीके से एकदम यूनिक स्टाइल से बनाया है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने यहाँ पर एक कप अरहर की दाल, जिसको तुअर दाल भी बोला जाता है, और एक कप मूंग की धुली दाल, तो इन दोनों दालों को मिक्स करके मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके आधे घंटे पहले भिगा दिया था। तो सबसे पहले हम दाल को कुक कर लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक कुकर ले लिया है। तो सभी दाल को हम इस कुकर में शामिल कर देते हैं। तो अभी पानी शामिल कर देंगे। तो जितनी हमने दाल ली है उससे दो गुना हमने पानी शामिल कर दिया है, क्योंकि दाल दाल को हमें यहाँ पर पतला ही रखना है। तो यहाँ पर हम नमक शामिल कर देंगे। तो एक खाने का चम्मच मैंने यहाँ पर नमक शामिल कर दिया है। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ हल्दी पाउडर एक खाने का चम्मच ले लिया है। तो हल्दी पाउडर का इस्तेमाल भी हमने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा किया है ताकि हमारे दाल का कलर अच्छा आए। इसी के साथ अभी हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और हमने यहाँ पर गैस ऑन कर ली है। तो अभी कुकर गैस के ऊपर रख देते हैं और तीन सीटी आने तक का हम वेट करेंगे। तो चलिए जब तक हम बाकी की तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये तीन सौ ग्राम करीब चावल लिए हैं। इसको भी मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके दस से पंद्रह मिनट पहले भिगा के रखा था। तो इन चावलों को भी हमें बॉईल करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर ली है और एक इस तरीके का टोप ले लिया है। तो अभी हम टोप में पानी शामिल कर देंगे। तो एक जग करीब मैंने यहाँ पर पानी शामिल कर दिया है। तो इसी के साथ नमक शामिल कर देंगे। तो नमक एक खाने का चम्मच मैंने यहाँ पर शामिल कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसी के साथ अभी हम चावल भी शामिल कर देंगे। तो जितने हमने चावल लिए हैं उससे हमने तीन गुना पानी यहाँ पर शामिल कर दिया है, क्योंकि चावलों का जो पानी है वो हमें निथारना है। तो अभी हम एक बॉयल आने तक का इंतज़ार करेंगे। तो चलिए, चावलों में अच्छा उबाल आ रहा है। इसी के साथ अभी हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने चावलों को अच्छे से चेक कर लिया है। तो चावल एकदम परफेक्ट हैं। इसी स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हमें चावलों को पूरी तरीके से नहीं पकाना है। इसमें थोड़ी सी कनी बाकी रहना चाहिए, क्योंकि हम दाल के साथ भी इसको एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो चलिए दाल को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, तीन सीटी में दाल एकदम परफेक्ट कुक हो चुकी है। तो ये देखिए, इतनी ही पतली हमें ये दाल रखना है। तो ये देखिए, dal-khichdi के लिए हम ये दाल तैयार कर रहे हैं। तो ये दाल देखिए एकदम परफेक्ट है। तो एक कढ़ाई ले ली है मैंने यहाँ पर। तो अभी हम सब दाल को इस कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये चावल भी हम इसमें शामिल कर देते हैं।
जो हमने बॉईल करके रखे हैं। तो ये देखिए सभी चावलों को मैंने कढ़ाई में शामिल कर दिया है और एक इस तरीके से तो ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है अच्छे तरीके से। तो चलिए अभी हम इसको साइड में रख देते हैं और दाल खिचड़ी के लिए मज़ेदार सा तड़का लगाने की तैयारी कर ले। तो मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, इसी के साथ मैंने गैस ऑन कर ली है। तो पैन के गर्म होते ही यहाँ पर हम ऑयल शामिल कर देंगे। तो एक से दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर ऑयल शामिल कर दिया है। ऑयल को अच्छा सा गर्म होने देते हैं। तो ये देखिए ऑयल अच्छा गर्म हो चुका है। तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम पे कर देंगे। सबसे पहले मैं यहाँ शामिल करूँगी आधा छोटी चम्मच हींग, एक छोटी चम्मच जीरा और सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च। तो इनको मैंने बारीक एकदम चॉप कर लिया है। तो इन सभी चीज़ों को भी हम ऑयल में शामिल कर देते हैं और इन सभी चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे, पाँच से दस सेकंड के लिए बस। बस इससे ज़्यादा हमें इसको फ्राई नहीं करना है। तो इस स्टेज पर हम प्याज शामिल कर देंगे। तो ये एक बड़े साइज़ का प्याज है जिसको मैंने बारीक कटिंग कर कर ले लिया है। इसको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो ध्यान रखिए प्याज को भी हमें बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है, इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो ये देखिए प्याज हल्का फ्राई हो चुका है। तो बस इसी के साथ अभी हमने ये यहाँ पर एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, इसको मैंने कद्दूकस से घिस लिया है। तो टमाटर को भी हम इसमें शामिल कर देते हैं, एक बार चम्मच चला देते हैं इस तरीके से। तो इस स्टेज पर मैं यहाँ शामिल करूँगी आधा छोटी चम्मच नमक। और नमक डालते वक्त आप ध्यान रखिए क्योंकि हमने दाल में और चावल में दोनों में ही नमक का इस्तेमाल किया था, तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर लीजिए। लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर शामिल कर देंगे। तो एक से डेढ़ खाने के चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर शामिल कर दिया है। मिर्ची भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ आधा खाने का चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी शामिल कर दिया है। इसी के साथ मैं यहाँ शामिल कर दूँगी एक खाने का चम्मच भर के पाव भाजी मसाला, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ बारीक कटिंग किया हुआ हरा धनिया एक मुट्ठी ले लिया है मैंने ये, तो इसको भी शामिल कर देते हैं। अभी हम थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करके चार से पाँच खाने के चम्मच के बराबर करीब तो इन सारे मसालों को मिक्स कर देते हैं अच्छे से। तो ये देखिए सारे मसालों को हम मिक्स करेंगे अच्छे से और दो से तीन मिनट के लिए इन सभी मसालों को हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो इस तरीके से लगातार चम्मच चलाते रहिए। तो ये देखिए सभी मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल भी नज़र आने लगा है। तो बस इस स्टेज पर हम ये तड़का हमारा तैयार है। तो ये हम अपनी दाल खिचड़ी में तड़का लगा देंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह आप कलर देखिए कितना बेहतरीन आया है। तो ये देखिए दाल खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है। इसी के साथ गरम मसाला पाउडर शामिल कर देंगे दो तीन चुटकी के बराबर।
बारीक कटिंग किया हुआ हरा धनिया, इसको भी थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं धनिए से। तो इसी के साथ हम इसको ढक्कन लगा देंगे। दाल खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है। तो ये लीजिए, झटपट से बनकर तैयार है आज के हमारे दाल खिचड़ी की मज़ेदार सी रेसिपी। तो देखा आपने, इसको मैंने एकदम यूनिक स्टाइल के साथ बनाया है। तो बहुत अच्छी और बहुत मज़ेदार और टेस्टी ये दाल खिचड़ी बनकर तैयार होती है। तो आप इसी तरीके से बनाकर देखिए, इंशाल्लाह आप लोगों को भी ये दाल खिचड़ी की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा और इस तरह की ईजी और सिंपल रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल कुक विद soha को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो चलिए आने वाली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए।